नमस्कार मैं नाम है रोहित सिंग और आप देख रहे हैं मीडिया दर्शन आज हम बात करने वाले हैं सोसल मीडिया पर पोस्ट किये जाने वाले दो तस्वीरों के बारे में जिसमें एक तस्वीर जो है वो आरेसेस के स्वैम सेवको का है और दूसरा तस्वीर जो है वो खालस तो पर चीजों के समर्थन में जब इसका परताल किया गया तो कुछ और ही चीज सामने निकल कर आई आप जब ट्वीटर पे देखेंगे सोसल मीडिया पर तो उस पर कुछ तस्वीर जो है शेयर किया गया है आरपी सिंग जो भाजपा के राष्ट्रिय प्रवक्ता है उनके द्वारा और उसमें दिखा उस तस्वीर को पोस्ट करके लिखा गया है कि जो चमूली तपोवन में ज जो तस्वीर है वो आठ साल पुरानी है यानि 2013 में एक वेब साइट पर यह तस्वीर 2013 के डेट में मिली यानि लगबग आठ वर्स पुरानी और उसमें बताया गया है कि उस समय जो उत्राखंड में बाढ़ाया था उस समय RSS के स्वैम सेव को द्वारा कैंप लगा कर वहां अधराखंड में मदद पहुचाई जारी है दरसल वो तस्वीरे जो है 2018 की है जब केरला में बाढ़ाया था के आयोए बाढ़ में खालसा 8 के सदस्यों के द्वारा वहां पर जाकर मदद पहुचाई गई थे हाला कि पोस्ट शेयर करने वाले ने इसमें पीम मोदी के लिए ह आश्टेक लिखा हुए और उनके जो लैंग्वेज है जरा पढ़िये यहां पर लिखा हुआ है कि हमारे आतंकवादी वहां मदद करने के लिए पहुच गया है कि सोच के साथ यह पोस्ट किया गया यह तो पोस्ट करने वाले को ही पता होगा लेकिन जब इसकी प्रताल की तो यह पता चला कि यह जो पोस्ट है वह वास्तविक्ता से बिल्कुल अलग है यानि कि यह दोनों के दोनों पोस्ट जो है वह धरातल पर कहीं एक्जिस्ट नहीं करते हैं पुरानी तस्वीरों को ही अभी दिखा दिया गया है हाला कि खालसा 8 के तरफ से एक वीडियो जार कि वो लोग अब गुतराखंड में मदद के लिए पहुँच चुके हैं ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे हैं मीडिया दर्शन के साथ धन्यवाद